YCT के Online Classes में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हमारा जो सब्जेक्ट चल रहा है थ्योरी ऑफ मशीन, इस सब्जेक्ट के अंदर हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं वो है हमारा मैकेनिज्म। और कल तक हमने जहाँ तक पढ़ा है इसके आगे का आज कंटिन्यू करते हैं, चलते हैं आगे। My dear, कल तक हमने देखा था ग्रबलर इक्वेशन के बारे में बात की थी, काफ़ी डिटेल डिस्कशन किया था हमने। एक क्विकली एक इसको फिर से देख लेते हैं अभी। जस्ट क्या हमने पढ़ा था कि ग्रबलर साहब क्या चाहते थे, वो बिना हायर पेयर का यूज किए कोई ऐसा मैकेनिज्म डेवलप करना चाहते थे, ऐसा ऐसा क्लोज चेन बनाना चाहते थे जिसके डिग्री ऑफ फ्रीडम उनको एक मिले। इसका मतलब वो काइनेमेटिक चेन बनाना चाहते थे। तो क्या करा था उन्होंने, उन्होंने कुचबैक इक्वेशन का यूज किया था। कुचबैक इक्वेशन का इन्होंने क्या कैसे यूज किया था, कुचबैक इक्वेशन जो था हमारे पास, यहाँ पे देखते हैं कुचबैक इक्वेशन को। डिग्री ऑफ फ्रीडम जो था इसका F equal to three L minus one minus two J minus H. इसी इक्वेशन में इन्होंने क्या किया, इन्होंने किया हायर पेयर को, इन्होंने बोला था कि हायर पेयर यूज नहीं करना है, हायर पेयर को हमने जीरो कर लिया और इन्होंने कहा कि डिग्री ऑफ फ्रीडम आपको एक मिले, मतलब काइनेमेटिक चेन मिले। और इसको हमने अरेंज करके कल देखा था कि इसको, इस इक्वेशन को अरेंज करके हमारे पास ये रिजल्ट आया था, जिसको हम लोगों ने क्या बोला था, ग्रबलर कुचबैक इक्वेशन बोला था। लेकिन my dear, ये इक्वेशन बाद में चल के ग्रबलर इक्वेशन के नाम से जाना जाने लगा। इसको और हम लोग आगे जब डिस्कशन किए थे तो हमने देखा था कि यहाँ पे फोर क्या है, इवन है आपका। फोर कैसा था, इवन नंबर था। टू जे कैसा नंबर बना था ये, टू से मल्टीप्लाई करेंगे आप, और जे अगर ऑड या इवन हो, टू से मल्टीप्लाई होने के बाद ये टोटल क्या बन गया था हमारा, ये हमारा इवन बन गया था। अब my dear, three L एक ऐसी क्वांटिटी है जिसमें से हमको इवन नंबर को घटाना है। थ्री एल में से इवन नंबर को घटाने के बाद हमको जो मिलना चाहिए हमारा रिजल्ट वो जीरो आना चाहिए। मतलब है कि किसी क्वांटिटी में से आप कोई इवन नंबर घटाए और वो जीरो आए, वो तभी पॉसिबल है जब आपका थ्री एल क्या रहा होगा, जब आपका थ्री एल भी कैसा रहा होगा, आपका थ्री एल भी इवन रहा होगा। थ्री एल को इवन बनाने के लिए my dear देखा जाए तो ये थ्री इंटू एल का मल्टीप्लीकेशन है, यानी थ्री एक जो ऑड नंबर है, इस ऑड नंबर को मल्टीप्लाई करना है एल से, जो कि हमारे नंबर ऑफ लिंक है, और हमको मिले इवन नंबर। ये तभी पॉसिबल है जब एल एल यहाँ पे आपका क्या रहा होगा, एल को होना चाहिए यहाँ पे इवन, क्या होना चाहिए, इवन। हमने एल को इवन इवन रखकर देखा था कल कि एल हमारा इवन रखकर हमको एक चेन बनानी है, क्लोज चेन बनानी है। तो हमने देखा था कि इवन दो भी हो सकता है, एक चार भी ऐसा नंबर है जो इवन हो सकता है, छः भी हो सकता है, ऐसे आगे चलते जाएंगे। लेकिन my dear हमने यहाँ पे हमने यहाँ पे क्या किया था, हमने यहाँ पे टू को रिजेक्ट कर दिया था, क्योंकि आप दो लिंक लेकर कोई क्लोज चेन नहीं पाएंगे, कोई क्लोज चेन नहीं बना पाएंगे। तो जब क्लोज चेन आपका बनेगा ही नहीं तो हम डिग्री ऑफ फ्रीडम एक पाने की बात ही कहाँ कर सकते हैं। तो हमने टू को रिजेक्ट कर दिया था।
हमने देखा था कि फोर, फोर को लेके हमने क्या किया था, हमने एक क्लोज चेन बनाने की कोशिश की थी। एक क्लोज चेन हम लोग बना रहे हैं जिसमें हायर पेयर का हम लोग यूज नहीं करेंगे। हमारे पास लिंक की संख्या हो गई वन टू थ्री फोर, हमारे पास ये चार लिंक हुए। My dear, हम लोग चार लिंक लेकर एक क्लोज चेन बनाने की कोशिश कर रहे हैं और हमने देखा कि एक पहला मतलब हमने मिनिमम यल को मिनिमम रखना है, यल की नंबर ऑफ लिंक की संख्या इवन होनी चाहिए। तो हमने दो तो नहीं, दो नहीं ले पाएंगे क्योंकि दो लिंक का यूज करके आप कोई क्लोज चेन नहीं बना पाएंगे। तो हमने दो को रिजेक्ट किया, तीन को ले नहीं सकते थे क्योंकि तीन तो ऑड नंबर था। हमारे पास जो नंबर का चॉइस मिला था वो चार है, अगला नंबर चार एक इवन नंबर है। हम चार लिंक को लेकर एक क्लोज चेन बनाने की कोशिश किए और हमने देखा कि हमारे पास एक क्लोज चेन रेडी बन के मिल गया हमको। और इस क्लोज चेन में हम लोग देखेंगे तो चार लिंक है, चार टर्निंग पेयर पे है और कोई हायर पेयर यूज नहीं किया गया है और कोई हायर पेयर यहाँ पे यूज नहीं किया है। लेकिन हम लोग को ये देखना है कि क्या इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम एक मिल पा रही है, मतलब ये काइनेमेटिक चेन है। तो इसके पहले हमने इसका डिग्री ऑफ फ्रीडम कैलकुलेट किया था। यहाँ पे हम लोग एक बार फिर से इसको देखेंगे क्विकली कि कैसे वो आ रहा है। नंबर ऑफ लिंक यहाँ पे चार हो चुके हैं। Effective number of binary joint यहाँ पे कितने हो चुके हैं, वो भी चार हैं, देख लीजिए। लिंक नंबर वन टू के बीच में एक बाइनरी ज्वाइंट, लिंक नंबर टू और थ्री के बीच में एक बाइनरी ज्वाइंट, लिंक नंबर थ्री और फोर के बीच में एक बाइनरी ज्वाइंट, लिंक नंबर वन और फोर के बीच में एक बाइनरी ज्वाइंट। इस तरह से total number of effective binary joint जो हमें यहाँ पे मिल रहा है उसकी संख्या चार हो चुकी है। तो हमने देखा कि effective number of binary joint चार हो गया। यहाँ पे कोई हायर पेयर नहीं यूज करना था क्योंकि ग्रेबलर साहब ने मना किया था कि हायर पेयर हमको नहीं यूज करना है। तो यश हमने कितना ले लिया, जीरो। हम देखते हैं कि क्या ये हमको जो है कि काइनेमेटिक चेन है, डिग्री ऑफ फ्रीडम एक मिल पा रही है, उसको चेक कर लेते हैं। इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम कैलकुलेट करते हैं और डिग्री ऑफ फ्रीडम कैलकुलेट करने के लिए हम लोग यूज करेंगे कुछ भी एक इक्वेशन का, three L minus one minus two J minus H. इस डेटा को पुट करते हैं, L equal to four, four minus one minus two into J, J मतलब फोर यहाँ पे, माइनस हायर पेयर जीरो। इसको सॉल्व करते हैं। Three into four minus one हो गया आपका थ्री, तो three into three nine minus two into four eight. और इस तरीके से इसको सॉल्व करने के बाद हमको क्या मिला, हमें मिला कि हमारे डिग्री ऑफ फ्रीडम इस क्लोज चेन के लिए हमारी डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी आ चुकी है, वन।
इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी आ गई हमारी, वन। और ग्रबलर साहब की यही चाहत थी कि हायर पेयर का यूज नहीं करना है और डिग्री ऑफ फ्रीडम एक लाके दिखाना है। इसका मतलब क्या उन्होंने बोला, उन्होंने बोला कि हमें एक काइनेमेटिक चेन डेवलप करना है, और हमने पहले से पढ़ रखा है कि काइनेमेटिक चेन उसी को बोलते हैं जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम वन होती है। अगर डिग्री ऑफ फ्रीडम जीरो हो गई तो उसको स्ट्रक्चर बोल देते थे हम लोग। डिग्री ऑफ फ्रीडम जीरो से कम होने पे, माइनस होने पे हम लोग उसको सुपर स्ट्रक्चर बोलते थे। और डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर एक से ज़्यादा हो रही थी तो हम लोग उसको क्या बोल रहे थे, अनकंस्ट्रेंट चेन बोल रहे थे। ठीक है my dear, तो इस तरीके से हमने देखा कि हमने मिनिमम जो लिंक यूज किया वो चार है, और चार लिंक का यूज करके हम एक क्लोज चेन बना पा रहे हैं, और ये हमारा क्लोज चेन कैसा है, काइनेमेटिक चेन है। तो आगे देखते हैं इसको। हमने इस क्लोज चेन को पाने के लिए जो मिनिमम नंबर ऑफ लिंक का यूज किया था कितना हो गया वो, four. Minimum number of link हमने जो यूज किया फोर। My dear, Grabler साहब की इस एनालिसिस से हमको ये मिला कि हमने पहला जो चेन डेवलप किया, जो सबसे सिंपलेस्ट चेन बन सकता था, सबसे कम संख्या में लिंक का यूज करके, वो चार लिंक का यूज किया और एक क्लोज चेन बना, बना के दिखाया हमने। और इसको क्या बोलते हैं, इसको ये हमारे पास सबसे सिंपल चेन है, सबसे सिंपलेस्ट, जो कि काइनेमेटिक चेन है जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम एक हमको मिल पा रही है। लेकिन my dear, हम ना तीन लिंक का यूज करके भी डिग्री ऑफ फ्रीडम एक ला सकते हैं। यहाँ पे तो हम लोग चार लिंक का यूज कर रहे हैं, चारों के चारों लिंक हमारे कैसे जुड़े हुए हैं, टर्निंग पेयर पे। चारों के चारों लिंक कैसे हैं यहाँ पे, टर्निंग पेयर पे। ये टर्निंग पेयर आपका एक लोअर पेयर है। लिंक नंबर वन और टू के बीच में बना बना हुआ यहाँ पे टर्निंग पेयर, ये भी कैसा है, लोअर पेयर है। टू और थ्री के बीच में बना हुआ जो यहाँ पे पेयर है वो भी क्या है, लोअर पेयर है। लिंक नंबर थ्री और फोर के बीच में बना हुआ जो पेयर है आपका, ये क्या है, ये भी लोअर पेयर है। तो my dear, हमने चार लिंक का यूज किया, चार टर्निंग पेयर इसने बनाया है यहाँ पे, और हमें एक काइनेमेटिक चेन मिला है, मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम एक मिला है। लेकिन my dear, आप तीन लिंक का भी यूज करके डिग्री ऑफ फ्रीडम एक ला सकते हैं। तो आपके दिमाग में ये आइडिया होगा कि यल हमारा जो मिनिमम होना चाहिए वो हमने देखा था कि इवन होना चाहिए, लेकिन हम तो यहाँ तीन लिंक की बात कर रहे हैं। तीन लिंक से कैसे पॉसिबल है? तीन लिंक से एक क्लोज चेन बना सकते हैं, लेकिन आप जो ऐसा चेन बनाने की अगर कोशिश करेंगे कि डायरेक्ट सब कुछ टर्निंग पेयर पे जोड़ दीजिए, तो my dear एक काइनेमेटिक चेन नहीं होगा, इसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम एक नहीं आएगी। देख लीजिए आप इसको देखिए, three L minus one, number of link one two three, three minus one minus two J, number of joint two into number of joint कितने हो गए आपके, नंबर ऑफ ज्वाइंट हो चुके हैं one two three, effective number of binary joint three. इसको सॉल्व करिए, थ्री माइनस वन हो गया आपका टू, टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए six, six minus six zero. अगर आप तीन लिंक को टर्निंग पेयर पे जोड़ेंगे तो उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम कभी एक नहीं आएगी, मतलब वो काइनेमेटिक चेन नहीं बनेगा। तो हमारा ग्रबलर इक्वेशन के हिसाब से ये नहीं पॉसिबल था। तो हम कैसे फिर बोल रहे हैं कि आप तीन लिंक का यूज करके डिग्री ऑफ फ्रीडम एक ला सकते हैं। My dear, उस केस में हमें ना हायर पेयर यूज करना पड़ेगा, और अभी हमने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लोअर पेयर यूज किया था। तो ग्रबलर साहब की कंडीशन ये थी कि डिग्री ऑफ फ्रीडम हमको एक मिले, लेकिन उनकी एक शर्त थी। शर्त ये थी कि सिर्फ और सिर्फ लोअर पेयर यूज करना है, और आप तीन लिंक का यूज करके अगर डिग्री ऑफ फ्रीडम एक लाना चाहते हैं तो my dear वहाँ पे आपको हायर पेयर भी यूज करना पड़ेगा। हम आगे चल के इसको देखेंगे, हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे कि हायर पेयर तीन लिंक से हायर पेयर बनाते हुए कैसे डिग्री ऑफ फ्रीडम एक मिल सकता है और सिर्फ तीन लिंक का वहाँ पे यूज किया जाएगा। उसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। अभी इसको आगे करते हैं, देखते हैं। हमने देखा ग्रबलर साहब के हिसाब से जो हमारा रिजल्ट आया कि मिनिमम नंबर ऑफ जो लिंक हमको मिलेगा उसकी संख्या कितनी होनी चाहिए, चार। और my dear जब चार लिंक का यूज करके हम पहला काइनेमेटिक चेन डेवलप करने की कोशिश करेंगे, क्लोज चेन बनाने की कोशिश करेंगे, तो क्या बोलते हैं कि इसको कि ये हमारा पहला मैकेनिज्म होगा। ये क्या देगा आपको, पहला मैकेनिज्म देगा जो कि लोअर पेयर पे बना होगा। ग्रबलर साहब की शर्तों को मानते हुए हमारा जो पहला मैकेनिज्म बनेगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ लोअर पेयर यूज होंगे, वो मैकेनिज्म क्या होगा, सबसे सिंपलेस्ट मैकेनिज्म होगा, जिसको हम लोग सिंपल मैकेनिज्म बोल रहे हैं। और सिंपल मैकेनिज्म हमारे कौन कौन से हो सकते हैं, तो हमने लिखा है यहाँ पे कि सबसे सिंपल मैकेनिज्म की कैटेगरी में कौन कौन से आएंगे। तो एक आएगा आपका फोर बार मैकेनिज्म। कौन सा मैकेनिज्म, फोर बार मैकेनिज्म। एक और मैकेनिज्म हमारे पास आएगा, हमारे ऑटोमोबाइल या आईसी इंजन में यूज होता है ज्यादातर उसका, वो क्या है, सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म। कौन सा mechanism, single slider crank mechanism. हमारे पास एक और मैकेनिज्म है my dear, जिसका नाम क्या है, डबल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म। मतलब दो दो स्लाइडर होगा, एक क्रैंक होगा, तो डबल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म। इस तरीके से हमारे पास सिंपल मैकेनिज्म के अंदर ये तीन हमने यहाँ पे लिख रखे हैं मैकेनिज्म, और भी मैकेनिज्म हो सकते हैं बट हम यहाँ पे मेनली तीन लिख रखा है हमने। आगे समझते हैं इसको।
My dear, जो सबसे सिंपल हमको मैकेनिज्म मिला था चार लिंक का यूज करके, हमने उसमें एक देखा था कि फोर बार मैकेनिज्म आएगा। उस फोर बार मैकेनिज्म के बारे में हम लोग क्या करते हैं, अब डिस्कस करते हैं। इस फोर बार मैकेनिज्म के बारे में my dear ये बोलेंगे कि आपका जो ये फोर बार मैकेनिज्म है, ये four bar mechanism my dear quadric cycle mechanism के नाम से भी जाना जाता है। क्वाड्रिक का मतलब चार, चार लिंक का यूज करके आपने एक फोर बार मैकेनिज्म बनाया है। इसका एक दूसरा नाम भी हो सकता है, उसको बोलेंगे क्वाड्रिक साइकिल मैकेनिज्म, ठीक है। और वो हमारा जो फोर बार मैकेनिज्म है my dear, किसी मैकेनिज्म को फोर बार मैकेनिज्म कब बोलेंगे? बोलता है कि अगर चार लिंक, चार लिंक और चारों के चारों लिंक आपके टर्निंग पेयर पे जुड़े हों तो उसमें क्या होगा, चार link, four link, four turning pair का अगर आप यूज कर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्वाड्रिक साइकिल मैकेनिज्म या फोर बार मैकेनिज्म बोलेंगे। ये हमारा मैकेनिज्म यही है। देखते हैं इसको, हमने क्या किया, हमने चार अलग अलग लिंक लिया। हमारे पास चार लिंक है हमारे पास यहाँ पे, लिंक नंबर वन, टू, थ्री, फोर, चार लिंक हमारे पास है my dear. इस चारों लिंक में देखा जाएगा तो वन और टू के बीच में यहाँ पे एक टर्निंग पेयर बना हुआ है, एक टर्निंग पेयर आपको यहाँ पे मिलेगा, एक टर्निंग पेयर, दूसरा टर्निंग पेयर आपको यहाँ पे मिल रहा है, एक टर्निंग पेयर लिंक नंबर थ्री और फोर के बीच में एक टर्निंग पेयर मिल रहा है, लिंक नंबर वन और फोर के बीच में यहाँ पे भी आपको एक टर्निंग पेयर मिल रहा है। तो इस तरीके से इसमें my dear चार लिंक का यूज किया गया है और ये चारों के चारों लिंक आपके टर्निंग पेयर पे बने हैं, जुड़े हुए हैं। तो चार लिंक चार टर्निंग पेयर पे जुड़े हैं और इस तरीके से हमारा ये क्या है, फोर बार मैकेनिज्म है। यहीं पे my dear हम ये देखते हैं, इसमें हमारा जो लिंक नंबर टू है ये इनपुट लिंक हो सकता है और ये लिंक हमारा हो सकता है क्या, आउटपुट लिंक। और जिसको हम लिंक नंबर वन बोल रहे हैं ये हमारा क्या है यहाँ पे, फिक्स्ड लिंक। कैसा लिंक, ये हमारा यहाँ पे फिक्स्ड लिंक है। लिंक नंबर टू को हमने यहाँ पे इनपुट लिंक बोल रखा है, लिंक नंबर फोर को आउटपुट लिंक बोल रखा है, लिंक नंबर वन को हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, फिक्स्ड लिंक बोल रहे हैं।
My dear, इस हमारे फोर बार मैकेनिज्म के अंदर लिंक नंबर वन को हमने फिक्स लिंक बोला है, लिंक नंबर टू को हमने इनपुट लिंक बोला है। ये हमारा लिंक नंबर थ्री हुआ, ये हमारा लिंक नंबर फोर हुआ। ये यहाँ पे हमने चार लिंक का यूज किया है और ये चारों के चारों लिंक आपके यहाँ पे टर्निंग पेयर पे जुड़े हुए हैं। चारों के चारों लिंक आपके टर्निंग पेयर पे जुड़े हुए हैं। My dear, आपका एक टर्निंग पेयर यहाँ पे बना हुआ है, ये आपका लोअर पेयर भी है। एक टर्निंग पेयर आपका यहाँ पे जुड़ा हुआ है, ये भी आपका लोअर पेयर है। एक टर्निंग पेयर आपका यहाँ पे जुड़ा हुआ है, ये भी लोअर पेयर है। और आपका एक टर्निंग पेयर यहाँ पे है, ये भी आपका क्या है, लोअर पेयर पे है। चार लिंक चारों टर्निंग पेयर पे जुड़े हुए हैं। ये हमारा फोर बार मैकेनिज्म है, जिसमें लिंक नंबर टू को हम इनपुट लिंक बोल रहे हैं, लिंक नंबर फोर को आउटपुट लिंक बोल रहे हैं। My dear, सवाल यहाँ पे ये आता है कि इस चारों के चारों लिंक में से देखा जाए तो लिंक नंबर टू जो इनपुट है, चार आउटपुट है, लिंक नंबर वन फिक्स लिंक है, लिंक नंबर थ्री को हम लोग क्या बोलेंगे, एक ये आपका क्या है, कपलर है, कपलर है। My dear, समझेंगे कि कपलर को, लिंक नंबर थ्री को कपलर क्यों बोल रहे हैं। My dear, सवाल यहाँ पे ये आता है कि हमने चार पोजीशन यहाँ पे देख रहे हैं, fix position, input position, output position, एक कपलर का पोजीशन है। इस चारों पोजीशन में से सबसे बेस्ट पोजीशन कौन सा है, मतलब किसी लिंक के लिए सबसे बेहतरीन, सबसे बेस्ट पोजीशन कौन सा होगा। यहाँ पे कोई लिंक किस पोजीशन पे रह के अपना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। तो my dear, इस सवाल का जवाब है कि फिक्स्ड पोजीशन यानी लिंक नंबर वन जो आपकी फिक्स्ड पोजीशन पे है, यही सबसे इसका बेस्ट पोजीशन है। तो my dear, अगर इस फोर बार मैकेनिज्म के अंदर या किसी भी मैकेनिज्म के अंदर अगर पूछा जाए कि सबसे बेस्ट पोजीशन कौन सा है, तो आपका क्या कहा जाएगा, फिक्स्ड पोजीशन ही आपका क्या होगा, सबसे बेस्ट पोजीशन होगा। अब चलते हैं आगे। My dear, अब हम देखते हैं कि किसी लिंक के लिए, किसी लिंक के लिए सबसे वर्स्ट, सबसे वर्स्ट मतलब उससे वर्स्ट कुछ हो ही नहीं सकता है हमारे सिस्टम के अंदर, सबसे वर्स्ट पोजीशन किसी भी लिंक का कौन सा पोजीशन होगा, समझते हैं इसको। आ, इसको यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, देखते हैं। हमारे पास यही अपना फोर बार मैकेनिज्म है, जिसमें हमने चार चार लिंक का यूज किया है और चारों के चारों लिंक आपस में कैसे कनेक्टेड है, टर्निंग पेयर पे। चार लिंक चार टर्निंग पेयर पे।
और इस तरीके से देखा जाए तो अभी हमने इसके पहले क्या बोला था कि हमारा जो ये फिक्स पोजीशन होगा लिंक का, ये सबसे बेस्ट पोजीशन है किसी लिंक के लिए। क्यों? क्योंकि ये इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक दोनों को गवर्न कर रहा था, दोनों के मोशन को ये कंट्रोल कर रहा था। क्यों? क्योंकि जब हम जब भी इनपुट देते हैं या जब भी आउटपुट लेते हैं, इनपुट का लेना और इनपुट को देना और आउटपुट को लेना, ये दोनों चीजें फिक्स, फिक्स पोजीशन के रेस्पेक्ट में आ, की जाती हैं। यानी आप जब भी किसी सिस्टम के अंदर इनपुट देना चाहते हैं, जैसे मैं इस बोर्ड पे कुछ लिखना चाहता हूं तो मुझे इस ग्राउंड पे, ग्राउंड जो फिक्स है इसके रेस्पेक्ट में, ग्राउंड के रेस्पेक्ट में मैं मेरा जो भी मोशन होगा रिलेटिव मोशन होगा यहाँ पे। तो इसी तरीके से जो आपका यहाँ पे इनपुट लिंक है वो फिक्स पोजीशन के रेस्पेक्ट में अपना मोशन कर पा रहा है, आउटपुट भी फिक्स के रेस्पेक्ट में आउटपुट हमको यहाँ पे मिल पा रहा है। इस तरीके से देखेंगे आप तो किसी लिंक के लिए सबसे बेस्ट पोजीशन था फिक्स पोजीशन, क्योंकि फिक्स पोजीशन पर रहने वाला लिंक दो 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 यानी इनपुट और आउटपुट दोनों लिंक को गवर्न कर सकता है, कंट्रोल कर सकता है। हम अब बात कर रहे थे कि किसी लिंक के लिए सबसे वर्स्ट कंडीशन क्या होगा, सबसे वर्स्ट पोजीशन क्या होगा, और वो पोजीशन है my dear coupler. क्या है? कपलर। My dear यहां पे हमने लिंक को यहां पे दिखा रखा है, ये क्या है? कपलर। इस पोजीशन पर रहने वाला लिंक सिर्फ और सिर्फ क्या करेगा, वो मोशन को कंट्रोल नहीं करेगा, सिर्फ वो मोशन को ट्रांसमिट करेगा। इनपुट लिंक से आउटपुट लिंक पे पावर को या मोशन को ट्रांसमिट करने का काम करेगा, मोशन को गवर्न नहीं कर पाएगा, मोशन को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। तो my dear किसी लिंक के लिए सबसे वर्स्ट कंडीशन क्या हो सकती है कि वो कपलर के पोजीशन पे बैठा हो। ठीक है, क्यों? क्योंकि कपलर पे रहने वाला link just a transmitting body treat किया जाएगा, मतलब वहां पे बैठ के वो क्या कर रहा है, मोशन को बस आगे बढ़ा रहा है, ट्रांसमिट कर रहा है, इनपुट लिंक से आउटपुट लिंक पे पहुंचाने का काम कर रहा है। इसी तरीके से यह मोशन को गवर्न करने में इस हमारे कपलर का कोई रोल नहीं है। यहां तक हमको लग रहा है समझ में आया होगा आपको। आगे देखते हैं, अब हम डिस्कस करते हैं कि इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक के बारे में कुछ समझने की कोशिश करते हैं। My dear यहाँ पे हम एक फोर बार मैकेनिज्म बना लेते हैं अपना। काइनेमेटिक चेन जो है कि हमारा चार लिंक, और चारों लिंक कैसे जुड़े हैं आपस में, कनेक्टेड हैं टर्निंग पेयर पे। Four link, four link और four turning pair. My dear, चार लिंक चार टर्निंग पेयर पे जुड़े हुए हैं। हम कुछ डिस्कशन कर रहे थे कि इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक के बारे में, आउटपुट लिंक और इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक के बारे में। तो हम क्या बोलना चाह रहे हैं कि माय डियर, यहाँ पे इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक के बारे में अगर बात करें, इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक के बारे में अगर बात करें तो इनके पास सिर्फ दो ऑप्शन है। नहीं, वैसे तो देखा जाए तो ऑप्शन सिर्फ एक ही है। वो ऑप्शन इनके पास क्या है? एक ऑप्शन इनपुट और आउटपुट लिंक पे बैठा हुआ लिंक, इनपुट और आउटपुट पोजीशन पे बैठा हुआ लिंक, सिर्फ इनके पास एक मोशन करने का ऑप्शन है, और वो क्या ऑप्शन है? रोटेशन का, रोटेशन का। माय डियर, रोटेशन यहाँ पे अगर देखा जाएगा इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक का, तो वो दो तरीके से हो सकता है। कितने तरीके से हो सकता है? दो तरीके से। या हो सकता है कि वो फुल्ली रोटेट कर रहा हो, या हो सकता है कि पार्शियल रोटेशन हो। माय डियर, अगर आपका ये इनपुट लिंक, आपका ये इनपुट लिंक अगर फुल्ली रोटेशन कर जाए, यानी इनपुट लिंक पे, इनपुट पोजीशन पे बैठा हुआ जो लिंक है, ये आपका क्या करे, फुल्ली रोटेट, रोटेट कर जाए, 360 डिग्री का रोटेशन कर जाए, यानी मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मतलब माय डियर, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आपका लिंक क्या हो जाएगा, वो शक्तिमान बन जाएगा, मतलब 360 डिग्री का रोटेशन करेगा। ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि इनपुट या आउटपुट पोजीशन पे बैठा हुआ लिंक 360 डिग्री का रोटेशन ना करके वो 360 डिग्री से कम का रोटेशन करे। मतलब क्या कहने का मतलब है कि वो सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीलेट करे, ऑक्सीलेट करे। ऑक्सीलेशन में क्या होगा कि ये कंप्लीट रोटेशन नहीं होगा और हमारे जो लिंक का मोशन होगा वो 360 डिग्री रोटेशन ना होके 360 से कम का एंगल वो रोटेट कर सकता है। तो इसको बोलेंगे कि ये हमारा लिंक क्या कर रहा है, ऑक्सीलेट कर रहा है। माय डियर, इसी चीज को हमने यहाँ पे दिखा रखा है कि इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक इनके पास सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन था, और ऑप्शन क्या था, रोटेशन का ऑप्शन था। ठीक है, अब जब हमने ये रोटेशन वर्ड यूज किया है तो रोटेशन में हम लोग देख रहे हैं कि हो सकता है कि यह रोटेशन कंप्लीट रोटेशन हो, हो सकता है या यह रोटेशन पार्शियल रोटेशन हो सकता है। जब कंप्लीट रोटेशन करेगा, 360 डिग्री का रोटेशन करेगा, तो माय डियर जो भी लिंक कंप्लीट रोटेशन कर गया उस लिंक को हम लोग बोलेंगे क्रैंक। क्या बोलेंगे? क्रैंक। जो भी लिंक आपका 360 डिग्री का रोटेशन करेगा वो बनेगा शक्तिमान। शक्तिमान मतलब 360 डिग्री का रोटेशन। अपने सूर्य कुमार यादव भाई, इनको भी 360 डिग्री, मिस्टर 360 डिग्री बोला जाने लगा है। मतलब वही है कि 360 डिग्री मतलब सारे एंगल को कवर कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे अगर कोई लिंक हमारा 360 डिग्री का रोटेशन कर पा रहा है, इनपुट और आउटपुट लिंक के बारे में बात कर रहे हैं, अगर ये कंप्लीट रोटेशन कर रहा है तो हम उसको बोलेंगे क्रैंक। My dear, ये जो क्रैंक वर्ड अब हम आगे से यूज करेंगे, किसी लिंक को क्रैंक बोला जा रहा है, इसका मतलब क्या करेगा वो 360 डिग्री का फुल्ली रोटेशन करेगा। कहाँ करेगा? अपने एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट, जहां पे उसको हिंज किया गया होगा वहां पे वो 360 डिग्री का पूरा रोटेशन लेगा। My dear, हमारे इनपुट और आउटपुट लिंक के पास जो ऑप्शन था रोटेशन का, या तो वो कंप्लीट रोटेशन कर सकता है, कंप्लीट रोटेशन करेगा तो बनेगा क्रैंक। और my dear, अगर यह रोटेशन पार्शियल हुआ, इनपुट और आउटपुट लिंक का रोटेशन पार्शियल हुआ, 360 डिग्री रोटेशन पूरा नहीं कंप्लीट कर पाया, तो उस केस में my dear उसे हम लोग क्या बोलेंगे? उसे हम लोग बोलेंगे, उस लिंक को हम लोग बोलेंगे क्या? रॉकर। क्या बोलेंगे? रॉकर। या इसी को हम लोग एक और नाम से जान सकते हैं, और वो नाम क्या है इसका? लीवर। My dear, crank जब बनेगा, किसी लिंक को क्रैंक बोला जाएगा तो कंप्लीट रोटेशन कर रहा होगा, और अगर रॉकर आपने बोला है या लीवर बोला है तो वो सिर्फ लेफ्ट या राइट में कुछ एंगल कवर कर रहा होगा, मे बी तीन सौ साठ से कम ही रहेगा वो एंगल, बट वो क्या करेगा? ऑक्सीलेट करेगा, मतलब एंड पॉइंट पे जाएगा फिर वापस आएगा, दो जगह पे इसका मोशन स्टॉप होगा, वो कंप्लीट रोटेशन क्योंकि नहीं कर पा रहा है। और क्रैंक जब जिसको बोला जाएगा वो कंप्लीट 360 डिग्री का कंटिन्यूअस रोटेशन कर रहा है, कंटिन्यूअस बिना रुके। ठीक है, इसको आगे समझते हैं। My dear, हम किसी भी मैकेनिज्म का इन्वर्जन समझने की कोशिश करते हैं। क्या समझने की कोशिश करते हैं? किसी भी मैकेनिज्म का इन्वर्जन। इन्वर्जन बोलते किसको हैं? My dear, बोला जाता है कि आपके पास कोई एक काइनेमेटिक चेन हो या क्लोज चेन हो, ठीक है, हम फोर बार मैकेनिज्म के बारे में ही बात कर लेते हैं। हमारे पास एक फोर बार मैकेनिज्म है। इस फोर बार मैकेनिज्म के बारे में अगर बात किया जाएगा तो कब बोला जाएगा कि इसके इन्वर्जन है कि नहीं है, या इन्वर्जन किसको बोला जाएगा? कहता है कि इन्वर्जन कुछ नहीं है, इन्वर्जन किसी मैकेनिज्म का, किसी आ, किसी जैसे फोर बार मैकेनिज्म यहाँ पे यूज कर रहे हैं, तो कहता है कि इन्वर्जन एक ग्रुप ऑफ मैकेनिज्म है। क्या है? मैकेनिज्म का एक ग्रुप है जिसमें बहुत सारे अलग अलग मैकेनिज्म आपको दिखेंगे। एक मैकेनिज्म का ग्रुप है, क्या है? मैकेनिज्म का ग्रुप है जिसमें my dear, जिसमें आपको इनपुट और आउटपुट लिंक के बीच में एक यूनिक रिलेटिव मोशन मिलेगा। किसके बीच में? इनपुट और आउटपुट लिंक के बीच में। जब भी दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन देखा जाएगा तो वह रिलेटिव मोशन आपका यूनिक रिलेटिव मोशन होना चाहिए my dear. तो एक चीज को और यहाँ यहीं पर समझने की कोशिश करते हैं, हम फोर बार मैकेनिज्म के अंदर ही समझने की कोशिश करते हैं। हम ड्रॉ करते हैं एक फोर बार मैकेनिज्म जिसमें चार लिंक टर्निंग पेयर पे जुड़े हैं। हमारे पास चार लिंक है और ये चारों के चारों टर्निंग पेयर पे जुड़े हुए हैं my dear. अगर इसमें बात करें, इस फोर बार मैकेनिज्म के अंदर बात करें तो यहाँ पे लिंक नंबर वन को फिक्स किया गया है, लिंक नंबर टू है ये, ये लिंक नंबर थ्री है और ये लिंक नंबर फोर है। My dear, हम इन्वर्जन की जब बात कर रहे थे तो हमें क्या बोला गया था कि हम डिफरेंट डिफरेंट लिंक को बारी बारी से फिक्स करेंगे और एक मैकेनिज्म का बहुत सारा ग्रुप तैयार करेंगे, ठीक है। तो my dear, इस तरीके से हम देखें, अगर हमने इसमें लिंक नंबर वन को फिक्स किया है, अब की बार क्या करेंगे, लिंक नंबर वन को फिक्स न करके लिंक नंबर हम टू को फिक्स करने की कोशिश करते हैं। ये है आपका लिंक नंबर वन। अब की बार हम फिक्स कर रहे हैं किसको, लिंक नंबर टू को, link number three, link number four. इसी तरीके से my dear आप लिंक नंबर थ्री को फिक्स कर सकते हैं, लिंक नंबर फोर को फिक्स करते हैं। ये इसके डिफरेंट टाइप के आपको इन्वर्जन मिलेंगे। लेकिन my dear, inversion किसको बोला जाएगा, इसमें एक चीज का और ध्यान रखना है। क्या वो ध्यान क्या रखना है आपको, कहता है कि इन्वर्जन जब भी मिले, इन्वर्जन आप जब भी बनाने की कोशिश करिए, आपके इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक, इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक के बीच का जो रिलेटिव मोशन मिल रहा है वो यूनिक रिलेटिव मोशन हो। My dear, inversion बनाते समय एक और खास बात हमको ध्यान रखना है कि जब आप लिंक नंबर वन को फिक्स न करके लिंक नंबर टू को फिक्स कर रहे हैं तो आपको एक डिफरेंट, एक दूसरा मैकेनिज्म मिल रहा है जो पहले वाले मैकेनिज्म से बिल्कुल अलग है। लेकिन एक चीज का आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पे my dear link के बीच में, लिंक नंबर वन और लिंक नंबर टू के बीच में जो रिलेटिव मोशन है, टू और थ्री के बीच में जो रिलेटिव मोशन है, थ्री और फोर के बीच में जो रिलेटिव मोशन है, फोर और फाइव के बीच में जो रिलेटिव मोशन है, ये सब के सब नहीं बदल रहे हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या बदलाव होगा, सिर्फ और सिर्फ क्या बदलेगा यहाँ पे, आपके इनपुट लिंक, मान लीजिए अब आप लिंक नंबर थ्री को इनपुट बनाते हैं और लिंक नंबर वन से आप आउटपुट लेते हैं, तो यहाँ पे आपका इनपुट लिंक और आउटपुट लिंक के बीच का रिलेटिव मोशन बदल चुका है। इसके पहले वाले केस में आपका लिंक नंबर टू और लिंक नंबर फोर इनके बीच में ये इनपुट और आउटपुट के बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा था, लेकिन हमने जैसे ही लिंक नंबर टू को फिक्स किया हमारे इनपुट और आउटपुट लिंक के बीच का रिलेटिव मोशन बदल गया। और जब यू अच्छा इसमें इसका जो रिलेटिव मोशन है यहाँ पे वो यूनिक रिलेटिव मोशन था इनपुट और आउटपुट के बीच में, और उसी तरीके से यहाँ पे जो इनपुट और आउटपुट लिंक के बीच में जो रिलेटिव मोशन है ये भी यूनिक रिलेटिव मोशन होना चाहिए। और इस तरीके से ये मैकेनिज्म और ये हमारा दूसरा वाला मैकेनिज्म आपस में दोनों अलग अलग हैं, लेकिन my dear ये फोर बार मैकेनिज्म से ही अलग अलग लिंक को फिक्स करके बनाया गया है। इसी तरीके से आप एक और मैकेनिज्म बनाइए, लिंक नंबर थ्री को फिक्स करके देखिए, इसी तरीके से एक और बनाइए, लिंक नंबर फोर को फिक्स करके देखिए, ठीक है। My dear ऐसा भी हो सकता है कि आप जो अलग अलग चार, यहाँ पे चार लिंक है तो चार आप अलग अलग बना सकते हैं इन्वर्जन। किसी दो लिंक, दो मैकेनिज्म के अंदर अगर इनपुट और इनपुट और आउटपुट लिंक के बीच का रिलेटिव मोशन एक जैसा दिखने लगे तो वो दोनों अलग अलग मैकेनिज्म काउंट नहीं किए जाएंगे, वहाँ पे दोनों मैकेनिज्म आपके एक ही बोले जाएंगे। समझने की कोशिश करते हैं इसको, इसको समझने की कोशिश करते हैं। क्या समझना है हमें my dear? आपके पास चार लिंक है, क्या है? चार लिंक है, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे इस लिंक को, इनपुट और आउटपुट लिंक को एक जैसा रखते हैं। हम यहाँ पे क्या करेंगे, इनपुट और आउटपुट लिंक को एक जैसा रखेंगे। ये आपका इनपुट लिंक है और ये आपका आउटपुट लिंक है। My dear, इस इन्वर्जन के अंदर अगर आपको ऐसा करने के लिए बोला जाए कि आप लिंक नंबर इसको फिक्स करिए, आपका उस समय ये वाला इनपुट बनेगा और ये आउटपुट बनेगा। अगर आप इसी को इस तरीके से बनाते हैं, सेम लिंक है, जो इसमें लिंक यूज कर रहे हैं वही यहाँ पे है। आप इसको ना फिक्स करके इस लिंक को फिक्स करिए। My dear, यहाँ पे एक चीज़ का हम हमें ध्यान रखना है कि वन टू थ्री फोर, ये टू और फोर जो लिंक है ये सेम लिंक है, मतलब सेम लेंथ का लिंक हमने यूज किया है। यहाँ पे अगर लिंक नंबर आप वन को फिक्स करेंगे, टू को फिक्स करेंगे, तो जो इनपुट मिल रहा है, जो आउटपुट मिल रहा है, इनके बीच का जो रिलेटिव मोशन है उसको ध्यान रखना है। अब की बार आपने लिंक नंबर फोर को फिक्स किया है, टू को फ्री किया है, अब क्या होगा कि इसके बीच में जो इनपुट और आउटपुट के बीच में जो रिलेटिव मोशन आपको मिलेगा, जो रिलेटिव मोशन मिलेगा, my dear यहाँ पे ना रिलेटिव मोशन यूनिक नहीं है, ये दोनों लिंक आपस में एक जैसे हैं, यहाँ पे रिलेटिव मोशन यूनिक नहीं है। ऐसा हो सकता है कि हमारे सिस्टम के अंदर हम इन्वर्जन बनाने की कोशिश करें और जो डिफरेंट डिफरेंट इन्वर्जन हम जिसको बोलने जा रहे थे, ऐसा हो सकता है कि दो इन्वर्जन उनके बीच का रिलेटिव मोशन एक जैसा मिल जाए, तो उस समय उसको अलग से कोई इन्वर्जन नहीं बोला जाएगा, वो कॉमन इन्वर्जन हो जाएगा। इस तरीके से अब आगे समझते हैं कि इन्वर्जन आप फोर बार मैकेनिज्म की अगर बात करें my dear, तो हमारे पास जो इन्वर्जन इसके अवेलेबल हैं वो क्या क्या है। डबल क्रैंक मैकेनिज्म, इसका मतलब हमारे सिस्टम के अंदर दो क्रैंक मिल चुका है। हमारे सिस्टम के अंदर क्या हुआ है, दो क्रैंक प्रेजेंट है, और दो क्रैंक है तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, क्रैंक क्रैंक, क्या बोल सकते हैं, क्रैंक क्रैंक मैकेनिज्म भी बोल सकते हैं। My dear यहाँ डबल क्रैंक का मतलब या क्रैंक क्रैंक का मतलब क्या होगा कि एक क्रैंक इनपुट पे होगा और दूसरा वाला जो क्रैंक है वो भी वो आउटपुट पे होगा। यहाँ पे जो दो वर्ड लिखे जा रहे हैं क्रैंक क्रैंक, ये इनपुट और आउटपुट के बारे में बात कर रहा है, कपलर के बारे में बात नहीं कर रहा है। हो सकता है कपलर रॉकर हो जाए। यहाँ पे हमारा क्या है कि इनपुट पे क्रैंक है, इनपुट पे क्रैंक है और आउटपुट पे भी क्रैंक है। इसी तरीके से फोर बार मैकेनिज्म का एक इन्वर्जन ऐसा मिल सकता है आपको कि वो क्या हो जाए, क्रैंक रॉकर हो जाए। क्या हो जाए, क्रैंक रॉकर हो जाए, मतलब इनपुट पे क्रैंक हो और आउटपुट पे आपका रॉकर हो। हमने क्या पढ़ा था कि जब किसी लिंक लिंक को क्रैंक बोला जाएगा तो वो क्रैंक वाला लिंक 360 डिग्री का रोटेशन करेगा और रॉकर जिसको बोला जाएगा वो 360 का रोटेशन नहीं करेगा, वो ऑक्सीलेट करेगा। तो जब किसी मैकेनिज्म को क्रैंक या रॉकर बोलना होगा तो इसका मतलब क्या है कि उसमें जो एक एक कोई इनपुट या आउटपुट किसी को भी बोलिए आप, वो आपका क्रैंक है 360 डिग्री का रोटेशन कर रहा है और एक दूसरा जो आउटपुट पे पोजीशन पे बैठा है वो रॉकर बन गया है। इसी तरीके से my dear ऐसा भी हो सकता है कि आप फोर बार मैकेनिज्म का इन्वर्जन कर रहे हैं और आपको एक ऐसा मैकेनिज्म मिला जिसके अंदर दो रॉकर मिले, डबल रॉकर जिसको बोल रहे हैं, आपके अंदर क्या होंगे, दो रॉकर मिलेंगे, और जब दो रॉकर मिलेंगे तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, रॉकर रॉकर, दो बार रॉकर है।
इसका मतलब है कि आपके इनपुट पोजीशन पे और आउटपुट पोजीशन पे दोनों जो लिंक हैं वो क्या कर रहे हैं, वो बस क्या कर रहे हैं, ऑक्सीलेट कर रहे हैं। इनपुट और आउटपुट आउटपुट पोजीशन पे बैठे हुए लिंक क्या कर रहे हैं, ऑक्सीलेट कर रहे हैं, वो पूरे 360 डिग्री का रोटेशन नहीं कर पा रहे हैं। इस तरीके से हमारे हमको इसके बारे में आगे पढ़ना है और I think यहाँ तक आज के लिए सफिशियंट है। फिर हम मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।